सतनमो आदेश, गुरु महाराज जी को आदेश। आज हम तत्व ज्ञान के बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी देना चाहेंगे। साथ ही एक और बिंदु उसके बारे में चर्चा करेंगे कि तत्वज्ञानी और कथावाचक में क्या फर्क होता है, क्या डिफरेंस होता है। कथावाचक जैसे कि आज कल हमारे जो सनातन धर्म में जो हिंदू धर्म का जो उल्लेख मैं करना चाहूँगा, कोई ना कोई देवता के ऊपर हम कथाएं प्रवचन देने के लिए हमारे पास बड़े बड़े साधु तथाकथित कथावाचक, त्रिपुंड, चंदनधारी, बहुत ही बड़े बड़े विद्वान आते रहते हैं। तो कथाएं विस्तार से बताते हैं, हमारे किसी देवी देवता के बारे में वो बड़े विस्तार से उनके जो द्वारा किए गए बहुत बड़े बड़े काम है उनके बारे में बहुत अच्छी अच्छी जानकारी देते हैं। तो मेरा तो ये मानना है कि तत्व ज्ञान और कथा वाचना में बहुत ही बड़ा फर्क है। पहले तो ये प्रश्न पूछा जाए, जो व्यक्ति कथा सुना रहा है वह अपने जीवन में उन अच्छी अच्छी बातों को कितना हद तक उतार पाया है या उसने उनका अनुसरण किया है। सिर्फ रट्टू तोते की तरह पढ़ लिख करके आगे बातों को बताने से धर्म की सेवा नहीं होती, बल्कि मैं तो यही मानता हूं कि यह एक बहुत बड़ा एक उद्योग है। कथा वाचना करने वाले व्यक्ति लोभ मोह अहंकार से दूर रहने के लिए, प्रवचन करने के लिए लाखों रुपए चार्ज करते हैं। इतना ही लोभ मोह अहंकार से दूर रहना है तो पहले अपने जीवन में उन चीजों को उतारें और बाद में प्रवचन करें। साथ ही दूसरी ये बात कहेंगी, तत्व ज्ञान और कथावाचन को हम जनमानस भी नहीं समझ पाते। ऊंची ऊंची बातें सुनना और उनके ऊपर तालियां पीटना, यही हमारा धर्म बनता जा रहा है। धर्म का विश्लेषण करना, धर्म को अपने जीवन में किस तरीके से लेकर के आगे चलना, यह हम समझ ही नहीं पाए हैं। मेरा ये प्रश्न भी उठता है कि हम सत्संग या किसी अच्छे प्रवचनकर्ता के पास जाते हैं, वहां पर अच्छी अच्छी बातें सुनते हैं, उस सत्संग में से हम उन चीजों का कितना प्रतिशत जो है अपने जीवन में उसका अनुसरण करते हैं, यह भी सोचने वाला विषय है। तो कथावाचन और तत्व ज्ञान में ये तो बहुत बहुत बड़ा ही डिफरेंस है कि जो चीजें कथनी और करनी में होती है, आप जो चीजें करते हैं उसे उदाहरण के तौर पे दूसरों के सामने प्रस्तुत किया जाना चाहिए, बजाय इसके कि खाली सुन करके एक कान से दूसरे कान पर निकाल दिया।
तो मैं ये समझता हूँ कि हमारी सनातन और योग पद्धति में यह बहुत बड़ी विकृति है कि हम बहुत ही आडंबरपूर्ण चीज़ों में फंसे रहते हैं। हम अनुष्ठानों में फंसे रहते हैं, बड़े-बड़े पंडाल आडंबर करके हम धर्म का प्रचार करते हैं, किंतु जो चीज़ें हमें सामाजिक रूप से, व्यक्तिगत रूप से अपने आप करनी चाहिए, उन चीज़ों को हम करना ही नहीं चाहते। इसमें बहुत से कारण ऐसे हैं कि भी हम शायद किसी अहंकार में इस तरीके से उलझे हुए हैं कि हमें सिर्फ बड़े-बड़े अनुष्ठान करके, बड़ी-बड़ी बातें करके ही हमें यह महसूस होता है कि हम बहुत बड़े ही धार्मिक और आध्यात्मिक व्यक्ति हैं। कृपया इस बारे में थोड़ा अपने अंदर झांक करके देखें कि क्या यही धर्म है, क्या यही सच्चा जो हमारा जो कर्तव्य है, हमारे जो Sanatan paddti के प्रति है, वह है। कृपया इन चीज़ों के बारे में संज्ञान लें और देखें कि कैसे हम सच में ही धर्म को अपनी आत्मीयता के साथ, अपनी आत्मा के साथ जोड़ पाते हैं या नहीं। तो धर्म का मतलब आत्मा के साथ परमात्मा का मेल, उसमें किसी भी तरह का आडंबर, किसी तरह का ढोंग, पाखंड की कोई भी जगह नहीं है। कृपया इस बात को ध्यान में रखें। यह आत्मा को पवित्र करने या आत्मा को उस परम तत्व की स्थिति पर ले जाने का ही एक मार्ग है, जो कि एक व्यक्तिगत मार्ग है। इसमें किसी भी आडंबर, किसी भी रीति रिवाज, इस सब की कोई भी आवश्यकता नहीं है। तो आशा करते हैं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।